Hello everyone, welcome back to our YouTube channel once again. ये वीडियो बनाने में बहुत लेट हो गया है, I know, लेकिन इस वीडियो को अगर आप देखेंगे तो आपको एग्जैक्टली पता चलेगा कि आपको कितने मार्क्स मिलेंगे और कितने मार्क्स मिल सकते हैं और क्या गवर्नमेंट ने बोला है मार्क्स को लेकर, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट्स कवर करेंगे हम। Mistakes pointed out in HSC English paper, जो चार तारीख चार मार्च को आपका पेपर हुआ था इंग्लिश का, उसमें काफ़ी सारी मिस्टेक्स थी, जैसे कि passage had typing errors and punctuation problems. Passage जो था उसमें टाइपिंग एरर्स थी, पंचुएशन मार्क अच्छे से नहीं दिया था, प्रॉब्लम थी, जिसकी वजह से बच्चे समझने में थोड़ी सी दिक्कतें आ रही थी। इसके लिए जो भी क्वेश्चंस थे उनको समझ में नहीं आ रहा था। जब समझ में नहीं आया है क्वेश्चन तो आंसर कैसे वो लिखेंगे। तो एक मेन इशू है जिसमें आपको, अ, बच्चे ने, बच्चे लोगों ने मतलब बोला है कि हमें इसमें मार्क्स चाहिए, because ये जो पेपर सेटर हैं, जो गवर्नमेंट है, उनकी गलती है, ना कि बच्चों की, ठीक है। Secondly, the format was not followed for the novel question section and no grammar options were provided. जैसा कि पेपर पैटर्न में हमको नॉवेल सेक्शन का फॉर्मेट बताया था और ग्रामर में जो ऑप्शंस हमको दिए गए थे बताया था जैसा पेपर पैटर्न में, वैसा पैटर्न फॉलो नहीं किया गया था। ये एक बड़ी मिस्टेक है और बहुत बड़ी मिस्टेक है मेरे ह-, हिसा-, हिसाब से तो, और इसमें भी आपको मार्क्स मिलने चाहिए। देखो मार्क्स कब मिलेंगे, जब आपने अटेम्प्ट किया है तो, ठीक है। So the third thing is the writing skill section was a mess with incomplete topics, lack of information provided for interview writing. देखो राइटिंग स्किल में जो इन्फॉर्मेशन दी, देनी चाहिए उतनी इन्फॉर्मेशन नहीं दी गई थी, आधी अधूरी इन्फॉर्मेशन दी गई थी, जिसके कारण वो जो क्वेश्चन था वो बराबर से समझ नहीं आ रहा था। और जब अगर आधी इन्फॉर्मेशन दी गई है तो उसका आंसर कैसे लिखा जाए वो हमारे पास रास्ता नहीं है। तो इसका तो सरासर मतलब राइटिंग स्किल में अगर एरर है तो सरासर चार मार्क्स मिलने चाहिए, ठीक है। The next issue was the quote provided was inappropriately address leading to confusion among students. जो कोट प्रोवाइड किया गया था क्वेश्चन पेपर में वो पू-, मतलब बहुत ज़्यादा मतलब इनअप्रोप्रिएट था, किसको एड्रेस किया गया है वो समझ में नहीं आ रहा था, क-, बहुत कन्फ्यूजन था उसके पास उसमें। तो क्या, तो क्या है, इसमें भी आपको मार्क्स मिल सकते हैं। तो अभी एक रिसेंटली आया था कि एक मार्क्स की चांदी लग गई, ऐसा, आ, कुछ एक न्यूज़ आया था, लेकिन मेरे ख्याल से आपको एक मार्क्स क्यों, यहाँ पर देखा जाए इतनी सारी मिस्टेक्स हैं तो आपको कम से कम at least I am saying seven to eight marks मिलने चाहिए, ठीक है। मतलब आपको गवर्नमेंट जो है आपको सात से आठ मार्क्स देने चाहिए, और ये फोकट के मार्क्स नहीं है, ये फोकट के मार्क्स नहीं है, ये गवर्नमेंट की मिस्टेक है, इसके लिए वो भरपाई कर रहे हैं। अगर कोई नुकसान करता है तो उसको ही भरपाई करना पड़ता है। तो I I am hoping कि आपको सात से आठ मार्क्स मिले, जो मिस्टेक इनसे हुई है उसका नुकसान आपको ना हो। सो, देखते हैं अब क्या होता है। ओके, सो बने रहिए हमारे चैनल के साथ। अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिए, शेयर करिए अपने फ्रेंड्स के साथ, उनका भी टेंशन थोड़ा सा दूर करिए। और आपको मार्क्स मिलेंगे, डोंट वरी, अच्छे मार्क्स मिलेंगे आपको, आप सभी बहुत अच्छे मार्क्स से पास हो जाएंगे। All the best and stay tuned. Thank you.
Bye.